तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां पे एक बार फिर से बहुत सारी न्यूज की अपडेट्स हैं और साथ के साथ आज हुए एन एक्स टी के शो के बारे में हम बात करेंगे, तो कहीं जाने की जरूरत नहीं, वीडियो को एंड तक देखते रहें। लेकिन उससे पहले काफी कमाल की चीज भाई मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है, क्योंकि ये अनएक्सपेक्टेड था। असली अखाड़ा का एक एपिसोड हमने अभी लॉन्च ही करा था ऑन ऑल the platforms और Spotify पे गाइस जो आपका बिल्कुल रिस्पॉन्स आया कमाल का रहा है। ऑलरेडी अगर मैं बात करूं तो रेसलिंग कैटेगरी में नंबर वन पे पॉडकास्ट रैंक कर रहा है। Chris Jericho, Stone Cold, What Culture, इन सब पॉडकास्ट को हमने पीछे छोड़ दिया है और डेफिनेटली नंबर वन पे है। I don't know ये कैसे हो रहा है, क्या एल्गोरिथम है, लेकिन आप लोगों के सपोर्ट की वजह से हो रहा है, वो मेन बात है। इसके अलावा अगर हम इंडिया के पॉडकास्ट चार्ट की बात करें तो उसमें गाइस हमें थर्टीन नंबर पे देखने को मिल रहा है। अगर मैं स्पोर्ट्स कैटेगरी की बात करूं जो कि एक और वाइड कैटेगरी है, उसमें हमें टॉप ट्वेंटी के अंदर ये पॉडकास्ट ऑलरेडी देखने को मिल रहा है। तो आपका सपोर्ट बिल्कुल कमाल का रहा है ऑन असली अखाड़ा। और मैं यही बोलूंगा कि सेकंड एपिसोड के लिए आप लोगों को ज्यादा इंतजार हम नहीं कराने वाले हैं, डेफिनेटली वो जल्दी आएगा, तो आप उसके लिए स्टे ट्यून्ड रहें और अपना सपोर्ट ऐसे जो है दिखाते रहें। और अगर किसी को लग रहा है क्या मैं बोली जा रहा हूं, what is this, तो लिंक है भाई नीचे पॉडकास्ट का, आप जाके सुन सकते हैं। अपडेट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट स्टोरी में मंडे नाइट रॉ की रेटिंग्स, तो average viewership I one point eight two one million viewers, जो कि लास्ट वीक के कंपैरिजन में सिर्फ पॉइंट फोर परसेंट ज्यादा थी, सेवन थाउजेंड व्यूअर्स का फर्क आया। तो शो के बारे में कल आपने मेरे थॉट्स सुन ही लिए थे भाई, फिर से इसके बारे में बात करूंगा नहीं। अगली चीज की हम बात करते हैं तो कल एक इंपॉर्टेंट स्टोरी मैंने डिस्कस करी थी रिगार्डिंग एडम कोल कि कैसे वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई छोड़ के ऑल एलीट रेसलिंग जा सकते हैं। और आज एक और एक्सटेंडेड अपडेट आई है गाइस, जहां पे हमें पता लगा है कि अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने कोई नया कॉन्ट्रैक्ट ऑफर नहीं करा है एडम कोल को, यानी कि अभी वो प्रोसेस में है, एक कॉन्ट्रैक्ट शायद ऑफर करा जाएगा, लेकिन करंटली उनको कोई नई डील ऑफर नहीं करी। यानी कि अगर अभी की आज की हम बात करें तो Adam Cole is free to walk away from W W E after SummerSlam TakeOver, जो भी शो होगा उसके बाद वो एक फ्री एजेंट हो जाएंगे। और मुझे लगता है कि एक डील तो डेफिनेटली ऑफर करी जाएगी, लेकिन एडम कोल के पास अब फ्रीडम है कि भाई मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए, और अगर ये सारी डिमांड्स पूरी कर सकते हो तो मैं कॉन्ट्रैक्ट साइन करूंगा। तो सारा जो पावर है अब उनके हाथ में आ चुका है, जो कि गाइस उनके लिए बढ़िया है। अगली चीज की हम बात करते हैं तो कोडी रोड्स ने रिसेंटली एक इंटरव्यू दी गाइस, जहां पे वो बात कर रहे हैं कि क्या Bray Wyatt A E W में आ सकते हैं या फिर नहीं। और उन्होंने सिंपली बोला कि देखो भाई अभी मैं इस चीज पे कमेंट नहीं कर सकता कि क्या वो हमारे स्क्वाड का या फिर रोस्टर का पार्ट बनेगा, लेकिन उन्होंने याद दिलाया कि मेरा रिलेशनशिप बहुत अच्छा है Bray Wyatt के साथ, क्योंकि एन एक्स टी के सीजन टू में गाइस कोडी रोड्स मेंटर थे हस्की हैरिस यानी कि Bray Wyatt के, तो तब से वो साथ में थे, काफी समय उन्होंने डब्ल्यू डब्ल्यू ई में साथ में बिताया है। और वो यहाँ पे प्रेज भी करते हैं कि कितना क्रिएटिव बंदा है Bray Wyatt, हमेशा उसके दिमाग में कोई ना कोई आइडिया रहता है रिगार्डिंग सम स्टोरी लाइन। और वो कहते हैं मुझे पता है कि जहां भी अब वो जाएगा उसको सक्सेस तो डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन इस पे हम कमेंट अभी नहीं कर सकते कि क्या वो A E W का पार्ट होगा या फिर नहीं। I think definitely A E W Wyatt को लाना पसंद करेगी गाइस, और अभी हमें वेट करना पड़ेगा जब तक उनका नॉन कंपीट क्लॉज चल रहा है। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं तो रिक फ्लेयर को डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने गाइस अब ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि कंपनी से वो रिलीज हो चुके हैं। उन्होंने इस चीज के लिए खुद रिक्वेस्ट करी थी, ये बात मैंने आपको कल बताई थी। और इसी चीज पे उन्होंने अपना एक रिएक्शन डाला, एक स्टेटमेंट थी जहां पे लिखा हुआ है simply, कि भाई मेरा और डब्ल्यू डब्ल्यू ई का जो विजन था मेरे फ्यूचर को लेके वो अलग अलग था, तो हमारी जो मैच है वो चीजें हो नहीं रही थी और इसकी वजह से जो है मैंने अपने रिलीज के लिए मांग लिया। और वो ये भी कहते हैं कि अभी मैं जहां पे हूं अपने करियर में जितने भी मैंने अच्छे दिन देखे हैं उसके लिए मैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई को क्रेडिट करना चाहता हूं, तो एज सच हमारे बीच में कोई दिक्कत नहीं है। तो ये थोड़ी सी क्लैरिटी हमें रिक फ्लेयर की तरफ से मिली। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं गाइस, तो रिसेंटली हम जानते हैं विंस मैकमैहन ने बात बोली थी कि हाँ भाई डब्ल्यू डब्ल्यू ई एईडब्ल्यू को कोई कॉम्पिटिशन मानती नहीं है। तो जेरिको से इस बारे में रिसेंट इंटरव्यू में पूछा गया और वो भी यही बोल रहे हैं कि भाई ठीक है विंस इसके अलावा बोलेंगे भी क्या, और अगर सच बताऊं तो एईडब्ल्यू भी इस पॉइंट पे डब्ल्यू डब्ल्यू ई को कंपटीशन कंसिडर नहीं करती, हम उनसे कंपीट नहीं कर रहे क्योंकि हमारा एक ही कंपटीशन है वो है हम खुद। और वो कहते हैं कि हमारा फोकस शुरू से ही हमारे ऊपर रहा है, हमने जबकि एन एक्स टी को वेडनेसडे नाइट वॉर्स में बहुत बुरे तरीके से हरा दिया, लेकिन तब भी हम पूरे समय अपने ऊपर ही फोकस थे, ऐसा नहीं था कि हम बैठ के देखते थे एन एक्स टी क्या कर रही है तो हमें ऐसा कुछ करना चाहिए। और वो ऊपर से ये भी कहते हैं कि भाई अगर हम अपने ऊपर ही अभी फोकस करेंगे तो बेटर रहेगा। और वो कहते हैं अगर अठारह टू उनचास डेमोग्राफिक में ऑलरेडी हमारी रेटिंग इतनी अच्छी आ रही है तो फ्यूचर में हो सकता है कि हमें भी कोई बिलियन डॉलर की डील मिल जाए और वो नीडल मूव करने वाली चीज जो है बिजनेस में फिर से इंट्रोड्यूस हो जाएगी। तो गाइस जेरिको ऐसा लग रहा है कि इस समय एईडब्ल्यू के लिए बोल रहे हैं कि हम अपने ऊपर टिके हुए हैं, हम अपना काम कर रहे हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू ई जो कर रही है उनको करने दो, हमें अपनी ग्रोथ से मतलब है और बिल्कुल ऐसी चीज रहनी चाहिए। बाकी जो टीवी पे शॉर्ट्स लेने वाली बात है वो सब I think entertainment या फिर फन पर्पस के लिए है, वो एक्चुअली में बिजनेस पे कोई इफेक्ट डालता नहीं है। तो ये काफी बढ़िया बात थी गाइस। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं और इसकी मैं ट्वीट आपको बताता हूं क्योंकि रोंडा राउजी का भाई दिमाग जो है पूरे तरीके से I think हिल चुका है। उन्होंने लिखा I have seen you same fans, मतलब हमारे लिए बात कर रही हैं जो कि we want Wyatt की चैंट कर रहे थे भाई मंडे नाइट रॉ में। ये वही लोग हैं जो we want beach ball की चैंट कर रहे थे जब Bray Wyatt एक्चुअली में मैचेस लड़ा करते थे क्योंकि उनके मैच इतने बोरिंग थे। और यहाँ पे ये कह रहे हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने अगर वायट को ऐसे ट्रीट करा जैसे उनको कोई उसकी जरूरत नहीं है तो वो इस वजह से क्योंकि पहले फैंस ने Bray Wyatt को वैसे ट्रीट करा। अब इस बात को मैं सिंपली ऐसे ही बोलूंगा कि भाई रोंडा राउजी उस क्राउड को उठा के कह रही है शिकागो के कि मिलियंस एंड मिलियंस जो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के फैंस हैं सब ऐसा ही सोच रहे हैं, क्या सब we want Wyatt की चैंट कर रहे हैं। और अगर Ronda Rousey basically W W E में थोड़ा इंटरेस्ट लेके खुद भी उस प्रोडक्ट को देख रही होती तो शायद उनको रियलाइज हो रहा था कि वायट की बुकिंग कैसी चल रही थी। वो एक ऐसा कैरेक्टर था जो बंदे ने खुद बनाया लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने उस पर अपना टेक ले लिया और उसको बर्बाद कर दिया। और I don't think कि फैंस कभी भी गाइस किसी टाइम पे ऐसा सोचते थे कि वायट को निकल जाना चाहिए इस कंपनी से। मैं हमेशा ये सोचता था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई Bray Wyatt को डिजर्व भी करती है क्योंकि वो जो विजन देखते हैं वो मैच नहीं हो पा रहा है और सारे फैंस यही चाहते थे कि Bray Wyatt की बुकिंग बेटर हो, जो कि नहीं हुई और फाइनली उनको कंपनी से निकाल दिया गया। तो रोंडा राउजी I think इस बात से बहुत ज्यादा खुंदक में थी कि भाई मंडे नाइट रॉ में we want Becky की चैंट्स हो रही है ना कि we want Rousey की, क्योंकि अगर वैसा होता तो शायद वो भी वापस आने की सोचती। लेकिन हमेशा से ही उनको फैंस से कुछ प्रॉब्लम रही है और भाई एक बार फिर से उन्होंने इस ट्वीट से दिखा दिया। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं गाइस, तो कोडी रोड्स ने अपनी इस इंटरव्यू में एक और चीज को मेंशन करा और वो था एईडब्ल्यू रैम्पेज। और वो बताते हैं कि देखो भाई इसको भी हम एज ए शो he treat कर रहे हैं, तो ये भी हमारा वन आवर का शो होगा लेकिन इसकी जो सेट होगी, जो फील होगी वो थोड़ी अलग होगी, इसको थोड़ी क्लासिक लुक हम देने वाले हैं। और एक चीज उन्होंने रिलीज करी कि हाँ भाई रिंग के बीच में हम लोगो डालेंगे एईडब्ल्यू का, ये एक काफी पुरानी चीज है गाइस जो पहले रेसलिंग कंपनीज करा करती थी और जो क्लासिक सेट बनाने की बात की जा रही है शायद उसी का ये पार्ट है। तो इंटरेस्टिंग रहेगा देखना कैसे रैम्पेज लगेगा, उसका सेट अलग डायनामाइट से। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि इंडिया में अब आप कैसे देख पाएंगे A E W, तो मैंने एक वीडियो करी थी, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सारी डिटेल्स, ऑफिशियल डिटेल्स जाके वहां से जान सकते हैं। अगली स्टोरी की हम बात करते हैं गाइस, जो फाइनल अपडेट है लेकिन काफी बड़ी अपडेट है कि आखिर C M Punk का A E W के अंदर डेब्यू अपोनेंट कौन हो सकता है। और बैटिंग ऑड्स की पूरी लिस्ट आ गई है। अगर सबसे ज्यादा चांस की बात करें तो दो नाम यहाँ पे टाई होते हैं गाइस, जो कि हैं डैनियल ब्रायन और डार्बी एलिन, तो इनके इक्वल इक्वल चांस है। इसके बाद मैं आपको ऑर्डर में लिस्ट बताता हूं, Christian Cage, Orange Cassidy, Cody Rhodes, Chris Jericho, Matt Hardy, Jungle Boy and Sting. तो जिसका नाम लास्ट में आया उसका सबसे कम चांस, जिसका सबसे पहले उसका सबसे ज्यादा। इस तरीके से गाइस बैटिंग ऑड्स करते हैं काम। और सिंपल सी बात है कि अगर मुझे इसमें चुनना हो तो मैं कहूंगा कोडी रोड्स या डार्बी में से कोई एक बहुत बढ़िया अपोनेंट हो सकता है पंक के लिए। आप लोग इस लिस्ट में से किसको देखना चाहेंगे डेफिनेटली मुझे कमेंट्स में बताएं। अब हम बात कर लेते हैं आज हुए N X T के शो की गाइस, जो कि एक बहुत ही नॉर्मल सा शो था, कुछ भी इसमें खास नहीं था। ओपनिंग मैच हिट रो का था अगेंस्ट लेगाडो डेल फैंटास्मा, जहां एस्कोबार स्टील चेयर ले आते हैं, एक डिस्क्वालिफिकेशन में खत्म होता है। हिट रो मैच को जीत गई। मैच के बाद एस्कोबार अटैक करना स्टार्ट करते हैं आइजिया स्वर्व स्कॉट को भी, लेकिन सेगमेंट के एंड में हिट रो को यहाँ पे अपर हैंड मिलता है, लेकिन एस्कोबार I think Isaiah के दांतों पे जो लगा होता है उसको लेके चले जाते हैं और वो ऐसे दिखाते हैं कि हाँ मेरे को एक छोटी सी ट्रॉफी मिल गई, एक अपर हैंड मिल गया। इसके बाद हमें देखने को मिलता है गाइस रिज हॉलैंड का मैच अगेंस्ट इकम एंड जीरो, एक स्क्वॉश मैच था, हॉलैंड यहाँ पे जीत गए। और मैच के बाद पीट डन माइक लेके कहते हैं कि मैं, ओनी लोरकन और हॉलैंड इस पूरी कंपनी के अब थ्री मोस्ट डिस्ट्रक्टिव मैन है, और जैसे हमने थैचर और चांपा को डिस्ट्रॉय करा था वैसे ही हम किसी को भी कर सकते हैं, और अगर किसी को प्रॉब्लम है इस चीज से तो वो आके हमें यहाँ पे कन्फ्रंट कर सकता है। अगली चीज की हम बात करें तो बैक स्टेज होती हैं फ्रैंकी मोने गाइस, और यहाँ पे वो रॉबर्ट स्टोन को कहती हैं कि तुम्हारे टैक्टिक्स चल नहीं रहे हैं स्टेबल को बढ़ाने के लिए, तो अब मैं अपने हिसाब से चीजें करूंगी, अगर तुम्हें शर्त मंजूर है तो ठीक है, नहीं तो मैं अपना अलग जा रही हूं। और रॉबर्ट स्टोन कहते हैं ठीक है हम तुम्हारे हिसाब से काम कर लेंगे। अगली चीज की बात करें तो ये रॉड्रिक स्ट्रॉन्ग का मैच होता है बॉबी फिश के साथ, और मैं सोच रहा था ये मेन इवेंट लेवल का काफी बढ़िया मैच होगा, लेकिन एट the end एक ठीक ठाक मैच था, अच्छा मैच था और रॉड्रिक स्ट्रॉन्ग गाइस यहाँ पे जीत गए। तो क्लियरली पता लग रहा है कि डायमंड माइन को यहाँ पे स्ट्रॉन्ग दिखाया जा रहा है। अगली चीज की हम बात करते हैं तो the grizzled young veterans का मैच होता है एल ए नाइट और कैमरन ग्राइम्स के साथ, और यहाँ मैच से पहले एक सेगमेंट देखने को मिलती है जहां पे ग्राइम्स और नाइट के बीच में एक एग्रीमेंट होते हैं कि हम एक दूसरे का साथ देंगे, लेकिन नाइट कहते हैं ग्राइम्स भाई तुम अपने बटलर के कपड़ों में ही लड़ोगे। तो ये मैच चल रहा होता है और जैसे ही ग्राइम्स अपने हॉट टैग के लिए जाते हैं एल ए नाइट वहां से चले जाते हैं, तो उनको धोखा दे देते हैं एक बार फिर से, और यहाँ पे ग्रिजल्ड यंग वेटरन्स इस मैच को जीत जाते हैं। मैच के बाद टेड डिबियासी आते हैं, एक बार फिर से कंसोल करने की कोशिश करते हैं कैमरन ग्राइम्स को गाइस, और बेसिकली ये चीज हमें देखने को मिली। इसके बाद डकोटा काय का बहुत ही कमाल का प्रोमो हमें सुनने को मिला, एक प्री टेप प्रोमो जहां पे उन्होंने एक्सप्लेन करा कि आखिर क्यों उन्होंने रकेल को अटैक किया है, और वो बताती हैं कि देखो भाई मैंने रकेल को N X T में इंट्रोड्यूस किया था, वो मेरी बॉडी गार्ड टाइप थी, उन्होंने मेरी बहुत मदद करी बहुत टाइम तक टाइटल रिटेन करने में, बहुत सारे मैचेस जीतने में, लेकिन उस पॉइंट पे हमने फ्रेंडशिप भी अपनी बनाई, फिर हम टैग टीम टाइटल्स भी एक साथ जीते, लेकिन उसके बाद शायद जो लाइमलाइट मेरे पास थी वो दिखने लग गई रकेल को और वो ग्रीडी हो गई कि वो सब चीज उनको भी चाहिए। और उसके बाद रकेल अपने रास्ते पे चली गई और जो चीज होनी नहीं चाहिए थी बिल्कुल वही हुई कि मैं अब रकेल की एक साइड किक बन के रह चुकी हूं, वो मेन स्ट्रीम में चली गई। और वो कहती हैं कि अगर एन एक्स टी में रकेल को मैंने इंट्रोड्यूस करा था तो वापस भी उनको मैं ही भगाऊंगी। और वो कहती हैं ये ऐसे होगा जब मैं एन एक्स टी वुमेन्स चैंपियनशिप को कैप्चर करूंगी। काफी रियलिस्टिक, काफी बढ़िया प्रोमो था, प्री टेप जरूर था लेकिन सुनने में तब भी मजा आया। इसके बाद हम बात करते हैं गाइस तो एन एक्स टी ब्रेकआउट टूर्नामेंट के फर्स्ट राउंड का एक और मैच देखने को मिला जहां ट्रे बैक्स्टर ने हरा दिया जोई गेसी को। और कुछ इंटरेस्ट ही नहीं आ रहा इस टूर्नामेंट में भाई, ऐसा लग रहा है बस चल ही जा रहा है ना, सुपरस्टार्स को कोई जानता है ना कुछ, तो इंटरेस्ट नहीं था बिल्कुल भी। इसके बाद कैरियन क्रॉस आ जाते हैं अनाउंसर्स टेबल पे खड़े होके और बहुत गुस्से में कॉल आउट करते हैं समोआ जो को। अब विलियम रीगल ने जो को सिक्योरिटी दे दी थी और बोला कि भाई देखो टेक ओवर से पहले तुम दोनों के बीच में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैं सिक्योरिटी दे रहा हूं। लेकिन जो तब भी भागते हुए बाहर आते हैं गुस्से में, कैरियन क्रॉस वहां से कट लेते हैं और जो को इतना गुस्सा आ रहा था कि उन्होंने अपने गार्ड्स पे गुस्सा निकाल दिया, एक गार्ड को चोक आउट कर दिया। तो इनका मैच बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है टेक ओवर में और मेरी प्रिडिक्शन आप जानते ही हैं कि Samoa Joe will become the new N X T champion. इसके बाद हम बात करते हैं तो फाइनली अपने मेन इवेंट के अंदर गाइस लूज हर और लव हर का मैच हमें देखने को मिला जॉनी गार्गानो और डेक्स्टर लूमिस के बीच में। एक अच्छा मैच था लेकिन एट the end गलती से डेक्स्टर जो है वो मार देते हैं इंडी को और इसकी वजह से एक डिस्ट्रैक्शन होती है and Johnny hits one final beat for the victory. और जबकि लूज हर वाली स्टिपुलेशन लगनी चाहिए थी कि इंडी अब डेक्स्टर के पास नहीं जाएंगी, लेकिन मैच के बाद वो तब भी डेक्स्टर को किस कर लेती हैं और जॉनी और कैंडिस वहां से चले जाते हैं। तो I don't know ये स्टोरी आगे कैसे प्रोग्रेस करेगी गाइस, लेकिन देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। और ओवरऑल आज का शो काफी नॉर्मल सा था, लेकिन अगले हफ्ते के लिए कुछ बड़ी चीजें अनाउंस हैं। एडम कोल कन्फ्रंट करेंगे काइल ओराइली को, रकेल गोंजालेज अपना रिप्लाई देंगे गाइस डकोटा काय को, इल्जा ड्रैगनोव हमें देखने को मिलेंगे from N X T U K in action, और फाइनली एम्बर मून का मैच होगा सरे के साथ। और नेक्स्ट वीक जो N x T U S A network पर भी वापस आ जाएगी। तो ये था आपका एन एक्स टी का रिव्यू और साथ के साथ अपडेट्स गाइस। अगर वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें और भाई असली अखाड़ा को चेकआउट करें। सेकंड एपिसोड की डिटेल्स मैं आपको जल्दी दूंगा। तब तक के लिए thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.